सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग भारतीय दर्शन में अद्वैत वेदांत तो आदि शंकराचार्य हैं, उनके द्वारा मोक्ष पर क्या विचार है उसको जानते हैं। देखिए, शंकराचार्य जो शंकराचार्य जी के अनुसार कि मोक्ष के स्वरूप के विषय में शंकर का मत अन्य दर्शनों से कुछ भिन्न है, किंतु अन्य भारतीय दर्शनों के समान ही अद्वैत वेदांत में भी मोक्ष को मानव जीवन के अंतिम ध्येय के रूप में स्वीकार किया गया है, अर्थात माना गया है। किंतु अद्वैत के प्रतिपादक शंकर ने मोक्ष की व्याख्या कुछ भिन्न प्रकार से की है, जो मूलतः उनके अद्वैत पर आधारित है। शंकर समस्त वेदों से रहित निर्गुण तथा निराकार ब्रह्म को ही एकमात्र अंतिम सत्ता के रूप में स्वीकार करते हैं। उनके मतानुसार यह संपूर्ण जगत और इसमें विद्यमान सभी प्राणी तथा वस्तुएं केवल माया या अविद्या के कारण ही ब्रह्म से पृथक प्रतीत होती हैं, अर्थात अलग सा महसूस हो रही हैं। यह ब्रह्म से अलग है। पारमार्थिक दृष्टि से केवल ब्रह्म वास्तविक सत्ता है, जगत नहीं। अर्थात ये है कि जो पारमार्थिक दृष्टि है उसकी दृष्टि से अगर हम लोग देखें तो केवल ब्रह्म ही वास्तविक है, ब्रह्म ही हर जगह विराजमान है। तो जगत में नाना प्रकार की चीज़ें आप देख रहे हैं, इसका कोई अस्तित्व नहीं है पारमार्थिक दृष्टि से। मोक्ष के स्वरूप के संबंध में शंकर ने जो मत प्रस्तुत किया है उसका मोक्ष मूल आधार उनका यही अद्वैतवादी सिद्धांत है। इस सिद्धांत के अनुसार अपने मूल रूप में आत्मा तथा जीव ब्रह्म से भिन्न नहीं है, किंतु अविद्या के कारण वह अपने आप को उससे भिन्न समझने लगता है और इस प्रकार जन्म मरण के सांसारिक बंधनों में बंध जाता है। जैसा कि आप देखें, नाना प्रकार के जो जीव है जब शरीर से बंध जाता है तो यहाँ पर जितनी भी चीज़ें हैं उसको अपना समझने लगता है, वो माया के कारण होता है। इन्हीं बंधनों के फलस्वरूप जीव को संसार में अनेक प्रकार के दुख भोगने पड़ते हैं। इस प्रकार शंकर के विचार में आत्मा अथवा जीव के समस्त दुखों का मूल कारण अविद्या ही है।
शंकर का कहना है कि अविद्या के कारण ही व्यक्ति इस शरीर से जुड़ता है, बंधन में पड़ता और नाना प्रकार के दुखों को, संसार में जितने भी दुख हैं उनको भोगने लगता है या भोगने के लिए आतुर हो जाता है, जो उसके वास्तविक स्वरूप को आवृत करके उसे बंधन में डाल देती है। ब्रह्म ज्ञान के परिणाम स्वरूप अविद्या के नष्ट हो जाने पर मोक्ष की प्राप्ति के पश्चात जीव पुनः ब्रह्म के साथ एकाकार हो जाता है और इस प्रकार अपने वास्तविक स्वरूप को फिर से प्राप्त कर लेता है। इन्हें कहना था कि जब जीव को, आत्मा को ज्ञान प्राप्त होता है तब उसे अपने स्वरूप का ज्ञान हो जाता है कि मैं तो ब्रह्म से अलग हूँ। जब उसे लगता है कि मैं ब्रह्म से तो अलग हूँ ही नहीं, तब ब्रह्म से वो एकाकार कर लेता है। तब उसकी आंखों से जो माया की पट्टी बधी हुई हट जाती है, वो अपने मूल स्वरूप को जानने लगता है। ब्रह्म के साथ जीव का यह पूर्ण तादाद में ही मोक्ष है और यही उसका अंतिम ध्येय है। और कहते हैं कि जब जीव से, जो जीव है, आत्मा है, जब शरीर से बच जाता है तो उससे जब से ज्ञान की प्राप्ति होती है तब अपने को पहचान जाता है। यही उसका अंतिम लक्ष्य बन जाता है, अपने को पहचानना है। और वह जब जान जाता है तो उसी मोक्ष की प्राप्ति होती है, उस शरीर को उसे ज्ञान हो जाता है कि मैं कौन हूँ। मोक्ष की अवस्था में आत्मा को समस्त बंधनों एवं दुखों से मुक्ति प्राप्त होने लगती है। अर्थात आप समझ सकते हैं, जब किसी को किसी चीज का ज्ञान हो जाता है, जैसे जीव है उसे पता है कि शरीर से मेरा कोई नाता नहीं है, सांसारिक मोह ये सब माया है, मैं तो इससे अछूता हूँ, इस संसार से मेरा कोई ही वास्तविक संबंध है ही नहीं, मैं तो ब्रह्म से जुड़ा हुआ हूँ। साथ ही अखंड आनंद की प्राप्ति होती है। शंकर के अनुसार मोक्ष की प्राप्ति जीवित रहते ही संभव है। मोक्ष का अर्थ शरीर का अंत नहीं, शरीर तो प्रारब्ध कर्मों का फल है। जब तक इसका फल समाप्त नहीं होता शरीर विद्यमान रहता है। इनका कहना है कि आप जो जीव है वह शरीर में रह के भी मोक्ष की प्राप्ति कर सकता है, और जब वो मोक्ष की प्राप्ति कर लेता है तो शरीर क्यों नहीं त्यागता? तो इनका कहना है कि वह शरीर को तब तक नहीं त्याग सकता है क्योंकि प्रारब्ध के जो कर्म उसने किए भोगने के लिए यह शरीर का रहना बहुत जरूरी है। क्योंकि कर्म भोगने के लिए ही तो शरीर मिलता है। शरीर जब नहीं रहेगा तो अपने कर्मों को कैसे भुगत सकता है व्यक्ति, वो चाहे कोई भी हो। इसीलिए तो कहा गया, आप कर्म जब करते हैं वे कर्म ही अगले बंधन का कारण बन जाता है। अगर कर्म करे कुछ वैसा बचेगा ही नहीं जैसे गीता में करें निस्वार्थ भाव से। तो वही है, जब मोक्ष प्राप्त कर लेता है फिर वो कर्म करता है तो उसका फल उसे नहीं मिलता है, और वह न ही क्रियामाण कर्म होता है, न ही प्रारब्ध कर्म होता है। सब खलों जो फल होते हैं इससे मुक्त हो जाता है। जब तक, और कहा गया है जब तक जो प्रारब्ध कर्म उसको भुगत नहीं लेता है, शरीर को नहीं त्याग, त्यागता है, मतलब शरीर को वो जो होता है आत्मा वो नहीं छोड़ती है या नहीं छोड़ सकती है, क्योंकि भुगतने के लिए इस शरीर का रहना बड़ा ज़रूरी है। जब तक इसका फल नहीं समाप्त हो जाता शरीर विद्यमान रहता है। जिस प्रकार कुम्हार का चाक कुम्हार के द्वारा घुमाना बंद कर देने के बाद भी कुछ काल तक चलता रहता है, उसी प्रकार मोक्ष प्राप्त कर लेने के पश्चात पूर्व जन्म के कर्मों के अनुसार शरीर कुछ काल तक जीवित रहता है। आप देखे होंगे कुम्हार जो दंड से चाक चलाता है, ऐसा नहीं कि जो इलेक्ट्रिक से चलता है चाक, तो इलेक्ट्रिक से चलता है, तो जब तक इलेक्ट्रिक उसमें आ रही वो चलता रहेगा। हम उसकी बात कर रहे हैं जिस चाक को कुम्हार अपने डंडे के द्वारा चलाता, हाथों से चलाता है। जब वो चलाता है तो चला चला के फिर उसको छोड़ देता है। जब चला के छोड़ देता है फिर भी चाक कुछ समय तक चलता रहता है। तो कहना ये है कि उसमें एक एनर्जी भी जाती है ना, उसी कारण चलता है। तो ऐसे व्यक्ति जब कर्म कर लेता है और उसकी मुक्ति भी हो जाती है, मोक्ष की प्राप्ति भी हो जाती है, लेकिन अपने कर्मों को भुगतने के लिए वह कुछ समय तक इस शरीर में बंधा रहता है, जिस प्रकार से कुम्हार का चाक चलता रहता है। जीवित रहते मोक्ष प्राप्त करने वाले को जीवन मुक्त की संज्ञा दी गई है तथा उसकी मुक्ति को जीवन मुक्ति कहा गया है। जैसे आप शरीर रहते ही मुक्ति प्राप्त कर लिए, मोक्ष को प्राप्त कर लिए, तो आप जीवन मुक्ति मतलब जीवन मोक्ष, जीवित रहते ही मोक्ष को आपने प्राप्त किया तो जीवन मुक्त कहलाएंगे आप। यह जीवन मुक्त अनासक्त भाव से संसार के कर्मों में भाग लेता है, जिसमें फल का या कर्म फल संचित नहीं होते, क्योंकि अनासक्त भाव से किए गए कर्म भुने हुए चनों के समान है जो अंकुरित नहीं होते। आपने देखा होगा कि जब किसी चना को हम भूज देते हैं या किसी भी बीज को आप आग में भूज दीजिए, जैसे भरसाए में दाना भुजा देते हैं या चना को भुजवा लिए, और अब भुजवा लिए तो उसको पानी डाल के मिट्टी में डाल दीजिए और बो दीजिए, क्या वह अंकुरित होता है? नहीं जमता है। क्यों नहीं जमता है? क्या कारण है? तो वो कहता है ठीक इसी प्रकार से जब शरीर रहते ही जीव को मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है तब वह अनासक्त भाव से संसार में कार्य करता, किसी का भला करेगा, किसी का बुरा तो कर ही नहीं सकता है, भला का ही कार्य करता है अनासक्त भाव से। आपने देखा होगा जो संन्यासी होता है उसको आप दान दीजिए नहीं दीजिए, कोई गाली दे गलौजी दे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मतलब संसार से कोई मतलब ही नहीं, मनमौजी जिसे बोलते हैं, अपने मौज में रहता है, भगवान के निरत रहता है, क्योंकि उसे सब कुछ पता है कि संसार ये मोह माया है, यहाँ किसी का कुछ नहीं। एक दिन का जिसे बोलते हैं ना, चार दिन का मेहमान, कोई बोलता है दो दिन का मेहमान, इस संसार से चले जाना है, ज्ञान हो जाता है ना, अपना ना पराया कुछ नहीं, सब अपने बोलते हैं वसुधैव कुटुम्बकम। भैया सबको अपना मानिए, या तो कोई किसी को कुछ न मानिए, न किसी बात का आप कुछ कीजिए, वही तो है। क्योंकि जब भून चने हुए को जो भून देते हैं, जो भुजा हुआ चना रहता है, उसमें से कुछ भी नहीं जमता है। ठीक वैसे ही अनासक्त भाव से जब कर्म करते हैं तो हमारे जो होते हैं कर्म फल संचित नहीं होते। जब जीवन मुक्त व्यक्ति के सूक्ष्म और स्थूल शरीर का अंत हो जाता है तब उसे विदेह मुक्त कहते हैं। जब उसका शरीर, जब शरीर को आत्मा त्याग देती है तब उसे हम विदेह मुक्त कहते हैं, या विदेह मुक्ति की प्राप्ति हो जाती है। विदेह मुक्त मृत्यु के उपरांत प्राप्त होती है। इस अवस्था में आत्मा ब्रह्म में उसी प्रकार विलीन हो जाती है जैसे सागर में बूंद गिरकर विलीन हो जाता है। आपने देखा होगा कि समुद्र में जब वर्षा का बूंद मिलता है तो समा जाता है, पता ही नहीं चलता है कि वर्षा का बूंद किधर है और सागर का जल किधर है। तो आत्मा को ब्रह्मानंद की प्राप्ति हो जाती है। तो हम लोग देखें, शंकर के अनुसार मोक्ष प्राप्त करने के लिए कर्म का आश्रय लेना व्यर्थ है। मोक्ष कर्महीनता निष्काम की अवस्था है। क्रिया जीव का धर्म है जो अविद्या से ग्रसित है, न कि आत्मा का, क्योंकि आत्मा तो अकर्ता अभोक्ता तथा निर्लिप्त दृष्टा सत्यचित और आनंद से युक्त है। आत्मा में राग द्वेष मोह इत्यादि नहीं पाए जाते। वह ब्रह्म से अभिन्न है, अर्थात ब्रह्म है। ब्रह्म का ज्ञाता ब्रह्म में स्थित हो जाता है। इस ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति तभी हो सकती है जब अज्ञान नष्ट हो। ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति के लिए या अज्ञान नष्ट करने के लिए शंकर ने चार साधनों का उल्लेख किया है, जिन्हें साधन चतुष्टय कहा गया है। तो आज हम लोगों ने शंकर के अनुसार मोक्ष का क्या विचार है उसको जाने। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।